हे गाइस, देखिए इस वीडियो में मैं आपको शॉर्ट में दो तीन स्टॉक के बारे में बताऊंगा कि बजट से पहले कौन-कौन स्टॉक भाग सकते हैं। जैसे कि रेल विकास निगम तो बहुत अच्छे तरीके से भाग रहा है। तो पहला जो स्टॉक रहेगा मैं आपको बताना चाहता हूँ फैक्ट, शॉर्ट में स्टॉक को बोलते हैं फैक्ट, ठीक है। अब ये देखो तो लगभग आज के रेट में भी लगभग ट्वेंटी परसेंट के आसपास तेज़ी देखने को मिली है। मैं आपको बताना चाहता हूँ ये बजट से पहले ये स्टॉक आपको और भी कुछ बड़ा करनामा करके दिखा सकता है, सही है। क्योंकि बजट में मैं आपको बोलता हूँ, जितने भी किसान आंदोलन है या जो भी है, फार्मर के लिए कुछ ना कुछ नया निकल के आएगा। फार्मर को चाहिए क्या भाई, जो वो क्रॉप रहते हैं उनको सही तरीके से ग्रो होना है भाई। तो जितने फर्टिलाइज़र वाले कंपनी वहाँ पर आपको ज़्यादा अच्छा खासा पॉजिटिव रिस्पांस देखने को मिलेगा। एग्जाम्पल मैंने आपको सुबह में ही दीपक फर्टिलाइज़र के बारे में वीडियो बनाया था, दीपक फर्टिलाइज़र, उसमें भी लगभग फोर टू सिक्स परसेंट के आसपास तेज़ी देखने को मिला, सही है। तो छोटे स्टॉक में मैं आपको बोलूँगा बजट से पहले ये रहेगा धमाका वाला स्टॉक, सही है, फैक्ट यहाँ देख सकते हो। और दीपक फर्टिलाइज़र पर भी नज़र रखना है, वो तो मैंने आपको नॉर्मल मॉर्निंग की वीडियो बना के बता दिया। और मैं आपको बताना चाहता हूँ ये स्टॉक चलता बहुत कम है, यहाँ पर देख लीजिए ये चलता बहुत कम है और जब चलता है ना तो बहुत अच्छा चलता है भाई, सही है। और यही मैं आपको बताना चाहता हूँ ये केवल बजट की वजह से ये चल रहा, ये बजट की वजह से ही चल रहा है, उसके बाद फिर डाउनफॉल, गिरावट आ सकता है, सही है, गिरावट आ सकता है। तो ये कभी भी देखिए जब भी बजट आता है ये स्टॉक रैली मारता है, रैली मारता है, रैली मारता है, फिर उसके बाद ये स्टॉक जो है अपने न्यू पोजीशन पर पहुँच जाता है धीरे धीरे। और ऐसे स्टॉक को भी कम मत समझा करो यार, ये लोग लगभग जो है देख सकते हैं नाइन मंथ में टू फिफ्टी परसेंट का रिटर्न दिया है। जितने भी एग्रीकल्चर वाले स्टॉक है ना वो भी बड़ा बड़ा कमाल करके दिखाना चाहते हैं। टाटा का भी देख सकते हैं, टाटा केमिकल भी देख लीजिए, टाटा फर्टिलाइज़र जो भी है वो अच्छे वाले स्टॉक है। और अगर आप इसका रिजल्ट देखोगे तो पहले तो नेगेटिव में आ चुका था, उसके बाद फिर देख लीजिए नेक्स्ट क्वार्टर में इसने काफ़ी अच्छा परफॉर्म करके दिखाया था भाई, नेगेटिव से पॉजिटिव में आया था लगभग एट थाउजेंड के आसपास। और जब ये जो 2021 का जो रिजल्ट आने वाला उसमें भी ये पॉजिटिविटी ही आपको निकाल के दिखाएगा, जिस वजह से मोदी, जिस तरीके से मोदी जी जो है किसान आंदोलन के मतलब बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, मैं तो इतना बोल सकता हूँ बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, सही है, क्योंकि उनको पता है, गवर्नमेंट को पता है कि हमारा बेस क्या है, हम निकलते कहाँ से है कि नहीं, हम, हमें पता है कि हम पैसे वाले, लेकिन पैसे वाले सेकेंडरी है ना, पहले तो फार्मर है, अगर वहाँ ही नहीं करेंगे तो हमें क्या पैसे वाले खेत में काम करते हुए दिखाई देता है, नहीं करते हैं कि नहीं है। तो उसी तरीके से ये स्टॉक पे तो हमें नज़र रखना पड़ेगा। ये स्टॉक मैं आपको बताना चाहता हूँ ये आपको काफ़ी अच्छा मुनाफा दे सकता है, बजट के आसपास हो सकता है कि हंड्रेड के आसपास तो ईजिली चल जाए। ये जो मेरा फर्स्ट टारगेट रहेगा, इसमें कोई बड़ी बात तो नहीं दिखाई देती। और दूसरा तो अपना आर वी एन एल है ही, ये भी बजट में आपको काफ़ी अच्छा परफॉर्म करके दिखा रहा है भाई। देखिए ये तो मेरा फेवरेट ही था बजट का, लेकिन मैंने तो ये आपको काफ़ी पहले एक महीने पहले ही बता रखा था बजट के लिए। लेकिन अगर आप देखोगे तो सी एन बी सी आवाज़ के जो बहुत हेड हैं जिनका नाम है अनिल, उनके भी ये फेवरेट स्टॉक है बजट के लिए, सही है। तो अगर इनके भी ये फेवरेट स्टॉक है, ये लगभग नौ घंटे पहले ये खबर आ रही है, तो मैं आपको बोलूँगा अच्छी बात है भाई। देखो अगर मुझ पर बिलीव नहीं है, ये बड़े बड़े हैं, इन पे बिलीव कर सकते हो, ये भाई बहुत मतलब बहुत अच्छे है, सही है। अनिल सिंघवी जी इनके ऊपर देखोगे तो रेल विकास निगम के ऊपर, ऊपर जो है ये बजट के ऊपर ज़्यादातर फोकस कर रहा है, तो ये स्टॉक अभी दौड़ा है, इनके हिसाब से भी अभी और दौड़ सकता है आराम से।
और देखिए Vikas Multicorp में कुछ बड़ा हो सकता है, सही है। डेट मैं आपको बता देना चाहता हूँ 12 January के आसपास, 12 January के आसपास, क्योंकि इस कंपनी का क्वार्टर रिजल्ट है, उस दिन भाई हम फोकस करेंगे, देखेंगे क्वार्टर रिजल्ट कैसा है। देखिए बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि इनके प्रमोटर्स ने शेयर बेचे हैं, तो इतना याद रखिएगा अगर प्रमोटर्स ने शेयर बेचे हैं तो नहीं नहीं बेच नहीं सकते यार, क्योंकि सेबी के हिसाब से रिजल्ट के आसपास हम नहीं बेच सकते, क्योंकि ये इनसाइडर ट्रेडिंग हो जाएगा। पहले खबर आई होगी, अगर अभी उन्होंने बेच दिया होगा तो इतना याद रखना रिजल्ट में थोड़ी बहुत आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। हाँ, और वैसे भी स्टॉक पहले से भी एडजस्ट हो चुका है, तो मैं आपको बोलूँगा रिजल्ट के दिन हम फोकस करेंगे, क्योंकि भाई ये हमारे लंबे समय का मल्टी बगर है। देखो मल्टी बगर और पेनी स्टॉक्स लंबे समय मिलते हैं, जैसे राकेश झुनझुनवाला ने दो रुपये के शेयर को खरीदा था टाइटन को, और आज दो हज़ार होने वाला है, तो भाई बीच में ट्वेंटी ईयर्स भी तो लगा है कि नहीं, कई बार गिरावट देखने को मिला था। तो मैं आपको बोलूँगा टेंशन वाली बात नहीं है, मैं होल्ड करने वाला हूँ भाई। मैंने आपको खुद ही दिखाया कि मैंने खुद खरीदा भी है, मैं इसको लंबे समय के लिए होल्ड करने वाला हूँ, क्योंकि भाई देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ क्रॉप प्रोटेक्शन और जितने भी एफएमसीजी वाले हैं, ये दुनिया बहुत बड़ी है और बड़ी हो रही है। और इस कंपनी के बारे में टोटल मैनेजमेंट मैंने आपको दिखा दिया, ये कितनी दूर तक फैलना चाहती है, एफएमसीजी में अपना हाथ फैलाना चाहती है, और ये जितने भी फंगस वगैरह होते हैं क्रॉप प्रोटेक्शन फूड प्रोटेक्शन के लिए काम करना चाहती है, सही है। तो मैं आपको बोलूँगा इसको टाइम दो, छोटा सा स्टॉक है भाई, कल आज पाँच है, कल को अगर पाँच सौ हो गया ना तो आप ही बिग बुल बन जाओगे। तो अगर आप चाहते हो कि थोड़ी बहुत हिचकिचाहट के तौर पर बेच दो, तो मैं नहीं बेचने वाला। मैं बता रहा हूँ कि इसका जो क्वार्टर रिजल्ट है कितना है, ट्वेल्थ को, सॉरी ट्वेल्थ जन को है। जितने भी लोग हैं मैं बोलूँगा ये चीज़ क्वार्टर रिजल्ट बहुत खास होता है, इसके ऊपर हम ध्यान रखेंगे। क्वार्टर रिजल्ट, क्वार्टर रिजल्ट यह रहा आपके सामने। फाइनेंशियल रिजल्ट अदर बिजनेस जो मैंने आपको बताया था, अदर बिजनेस के बारे में ये देखिए अदर बिजनेस के बारे में ये इन्होंने बताया था रिपोर्ट में एनएससी बीएसई एक्सचेंज को कि हम अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं, बताया था कि नहीं। तो वो देखिए बढ़ाना चाहते हैं अपने बिजनेस को, तो हो सकता है इनको पैसे की ज़रूरत होगी, तो जो भी कर रहे हैं सही है, तो डेट है तो हम इस डेट को क्या करेंगे, फोकस करेंगे, देखेंगे भाई कैसा रिजल्ट आ रहा है कि नहीं। जब हमने खरीदा है तो दिक्कत की क्या बात है। तो ये तीन स्टॉक है जिस पर आप फोकस कर सकते हो। इतना याद रखिएगा Vikas Multicorp लंबे समय के लिए है, मेरे तरफ से मेरा मल्टी बगर है, आपकी तरफ से देखो अगर आप बेच दोगे तो आपको लॉस हो सकता है, मैंने खुद ही दिखाया, अगर बेच दोगे तो आपको लॉस हो जाएगा, लेकिन अगर आप पेशेंस रख लोगे तो आपको मुनाफा हो सकता है। तो और अगर आप स्टॉक Market में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो, तो आप अपना डीमेट अकाउंट एलिस ब्लू में ओपन कर सकते हो। भाई इंडिया का बेस्ट ब्रोकरेज हाउसेस है। और अगर आपको नहीं पता कहाँ डीमेट अकाउंट ओपन करना सही होगा, Upstox, Zerodha, Angel, Alice Blue, कम पैसे में मार्जिन यूज़ करके हम कहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट कर सकते हो, तो भाई देखो आप स्टॉक में आपको नॉर्मल ऑर्डर सही मिलेगा, इंट्राडे कवर ब्रेकेड ऑर्डर सही नहीं है, जिस वजह से कंपनी का रेटिंग बैड है। उसके बाद जीरोधा एंजल की हालचाल देख लेते हैं, तो यहाँ पर आपको जो है नॉर्मल इंट्राडे सही है, लेकिन कवर ब्रेकेड ऑर्डर सही नहीं है, जिस वजह से कंपनी का रेटिंग एक का लो है, दूसरे का एवरेज है। उसके बाद एलिस ब्लू का अगर आप देखना चाहते हो तो एक का गुड है, दूसरे का वेरी गुड है, सही है। एलिस ब्लू में आपको सारे अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेंगे भाई, काफ़ी अच्छा अवार्ड भी मिला है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके वहाँ से डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो। और जैसे ही अपना डीमेट अकाउंट ओपन हो जाता है, इस नंबर पर आप कॉल करके बोल सकते हो, आपको टेलीग्राम चैनल में ऐड कर देंगे।
और अगर आपको डीमेट अकाउंट ओपन करना नहीं आता, कोई सपोर्ट चाहिए दो दिन दस दिन बाद, अगर कभी कभी होते हैं ना कि आपके डीमेट से शेयर गायब हो जाते हैं, आपने जीरोधा में देखा होगा, एंजल में देखा होगा, लोग परेशान हो जाते हैं, कॉल कहाँ करें, क्या पूछे भाई, समझ में नहीं आता है कि नहीं। कभी आपके अकाउंट में शेयर नहीं आते हैं तो ब्रोकर का जो कॉल होता है वो रिसीव नहीं करते, हालांकि नंबर भी नहीं देते। तो सबसे पहले तो मैंने सोचा कि आपको ब्रोकर के नंबर चाहिए सपोर्ट करने के लिए, सही है। तो यहाँ डायरेक्ट कॉल करो, कुछ भी क्वारी है आप बोल सकते हैं, लेकिन डीमेट अकाउंट से रिलेटेड, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हो।